हेलो एवरिवन वेल्कम टू दा एनर्जेटिक वर्ड ऑब दिक केमेस्ट्री आज हमें केमेस्ट्री के एनर्जेटिक वर्ड में सिखना है देखो जैसे कि हम पिछले लेक्चर्स में हेड्रोकार्बन चप्टर सिख रहेते हैं तो वहां पे अलकियन का पार्ट हमने कम्क्लीट क्या ता लेकिन अबी अलकाईन का पार्ट है हमें इस लेक्शस में चे अखनव करना है तो बचचर अ। देखो यह जो बेसिक लेक्षर इस नेम। market लेचर यह जो है can इसेकिन formation of alkyne उसका एक मेने जनरल ही जो है एक lecture बनाये वाला है वो तुम देख सकते हो तो देखो यहां पे क्या करना है हमें preparation method of alkyne हमें क्या करना है इस अलकाइन preparation करना है दो methods है में Alkyne preparation करना है जैसे क्या केल्शियम कारबैड से और विसीनल डायलाइट से लेकिन एक एक कर गिंगे एक करके रियक्षिन हम देखेंगे तो सबसे पहले हम फोकस करेंगे यह वाली रियक्षिन कोई से वाली calcium carbide की reaction जो है वहाँ पर हम यहाँ पर आज focus करेगे सबसे पहले कि calcium carbide का formula क्या होता है calcium carbide का formula क्या होता है वो हमें अभी discussion करना है तो calcium carbide का formula होता है क्या होता है देखो CAC2 मिस दो carbon है यहाँ पर calcium carbide एक basic information हमें सीख लिए यहाँ पर दूसरी basic information ऐसी सीखना है कि calcium carbide को कैल्शियम डाय कारबेट्स भी बहुत सकते हैं क्यों में डांग एक calcium है दो carbon इसलिए इसको हम calcium डाय कारबेट्स भी बहुत सकते हैं और तिसरी बात जो है यह होता है colorless होता है कैसा होता है calcium carbide कारबेट्स होता है बट कैसा रहता है colorless ओके इसका structure अगर मैं ड्रॉक करूं कैसियम करबेट्स का देखो किते कारबन हैं 2 देखो यहां पे यह triple bond है ओके यहां पे कितने loan pure of electrons है यहां पे कितना है एक loan pure of electron है इस थरा का इसका structure होता है इसका minus two लिख सकते हैं और calcium को यहां पे लिख सकते हैं इस तरह का structure होता है calcium carbides का तो हमने यहां पर basic बात है calcium carbide के साथ में सीख लिए क्या calcium carbide का uses हमें industry में या रोज के use में क्या के लिए use है देखो हमें जो है इसे की banana पकाने के लिए calcium carbide का use किया जाता है इसे की mango पकाने के लिए calcium carbide का use किया जाता है तो बेटा, एक तरह से यह घातक ही है, ओके, तो देखो, हमें क्या करना है, सिम्पल सी एक reaction सिखना है आज, जिसका नाम है calcium carbides, हमें क्या बनाना है? अलकाइन बनाना है, क्या बनाना है, तो क्या करेंगे, सबसे पहले हमें एक reaction देखना है, CACO3, इसका नाम होता है calcium carbides, calcium carbides इसका नाम है, okay, calcium carbides को लिए, इसको heat किये, बहुत सारे energy दी, energy देने के बाद में, मुझे क्या मिलता है, यहाँ पर किते calcium है, एक, carbon किता है, एक, oxygen किता है, दो, तो यहाँ पर मुझे calcium oxide मिल जाएगा, प्लस CO2 gas remove हो जाएगा, सिम्पल सी बात है, CO2 gas remove हो जाएगा, मुझे calcium carbides को अगर मैंने hint किया, तो क्या मिला, calcium oxide, calcium oxide form में, मुझे यहाँ पर यह मिल गया, देखो, तो अब ही तक मुझे यहाँ पर alkyne मिल आ लई, step number 1 है, step number 2 देखेंगे हैं, सिम्पल सी बात है, calcium carbide को मैंने hit किया, hit करने के बाद में, मुझे calcium oxide मिला, calcium oxide को फिर से मैं hit करूँ, देखो, calcium oxide जो है, यह calcium oxide है, यह calcium oxide से, अरब हर है, इसको क्या करने का है, 3 carbon के साथ में hit करना है, कैसा, 3, 3, देखो, यह carbon, यह 3 carbon के साथ में, इसको heat करने का है, तुम इसको यहाँ पर भी लिख सकते हैं, कोई problem नहीं, 3 carbon के साथ में, इसको heat करना है, heat करवाने के बाद में, मुझे क्या मिलेंगा, यहाँ से, 1 calcium है, 1 oxygen है, देखो, 1 calcium, उसके बाद में, कितना oxygen है, एक oxygen, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आ जाएंगा, plus, क्या मिलेगा, carbon monoxide gas क्या हुआ बाद, release हुआ है, carbon monoxide gas क्या हुआ है, बाद, release हुआ है, तो इसका ही नाब होता है, calcium carbides, calcium carbides, समझ में आया, calcium oxide से, मुझे calcium carbides, यहाँ पर मिला है, calcium oxide को मैंने, calcium oxide को मैंने carbon के साथ में hit किया, यहाँ इसका ही नाम दिखनो नहीं यहाँ पर, इसका ही नाम है carbon, अब भी, फिलाल में, मुझे क्या करना है, जैसे कि, आपको पता है, अगर मैं calcium carbides, पानी में डाल दूँ, तो क्या होता है, वहाँ से, इथाइन के क्या होता है, वेपर निकलता है, जोलर निकलता है, जैसे कि, अब ही मुझे क्या करना है, सिंपल सी बात है, यह reaction जो है, पूरी तरह से, मैंने NCRT से लिए है, यहाँ पे इसको हीट गिया, तो क्या मिलता है, जैसे कि, अगर मैंने calcium carbides, पानी में डाला, तो क्या होता है, calcium carbides, जब मैं पानी में डालता हूँ, तो वहाँ से क्या होता है, वेटा, हीट निकलना शुरू होती है, देखो, यह calcium carbides, third number के step में हम आच चुके हैं, बिल्कुल, बिल्कुल आच चुके हैं, तो simple क्या करना है मुझे, यह calcium लेने का है, यह carbides मजे लेने का है, इसका नाम होता है, calcium carbides, क्या नाम है, इसका calcium carbides नाम है, क्याल्शियम कार्बाइड को किसके साथ में हिट करवा दूँ और मैं वाटर के साथ में 2H2O 2H2O के साथ में अगर मैं इसको हिट करवाता हूँ तो मुझे क्या मिलेंगे मुझे मिलेंगा सिंपल सा देखो यहां पर कितने क्याल्शियम है एक, देखो, एक कैल्शियम और OH 2 कैल्शियम हेड्रोकसाइड मुझे यहाँ पे मिल गया एक कैल्शियम, देखो, यहाँ पे OH गुरूप बना, प्लस मुझे मिलता है CH2 डबल, ट्रिपल बॉंड CH2, देखो यहाँ पे कार्बन और हेड्रोजन की संक्या मुझे काउंट करना जरूरी है एक कैल्शियम, एक कैल्शियम कितने यच चार यच यह दो, और यह दो चार उसके बद में कितने यह ओक्सीजन, दो ओक्सीजन यह दो ओक्सीजन सिंपल सी बात है न, इसका नाम होता है कैल्शियम हेड्रोकसाइड क्या नाम है कैल्शियम हेड्रोकसाइड कैल्शियम हेड्रोकसाइड से है यह मुझे कैल्शियम हेड्रोकसाइड मिल गया लेकिन यह जो कंपाउंड है इसी को जहां इथाइन बोलते है जैसे की मैंने Ithaine पानी में डालने के बाद में मुझे Heat के जरी यहां पर यह मिलता है Ithaine मिलता है तो यह Process मैंने अभी तक आपको समझके बोले तो यहां पर Board पर पूपरी तरह से लिखती है लेको आगे चलेके क्या होता है यहां पर Calcium Carbide की जो Reaction पूरी तरह से खतम हो चुकी है ओके तो मैं next slides ले लेता हूँ यहाँ पर जिसे कि हमें थोड़ी से information सिखना है किसके बारे में हमें सिखना है zaminal highlights और vicinal dihalights के बारे में अभी इस board पर हमें क्या सिखना है लगे तो इसका screenshot ले लो तो लगे तो तो आगले वाली reaction हमें देखना है जिसका नाम है vicinal dihalights क्यों से वाली vicinal dihalights देखो vicinal dihalights के बारे में हमें discussion करना है vicinal dihalights के बारे में हमें discussion करना है vicinal dihalights बोले तो क्या इसको जह हम dehydrohalogenation भी बोलते है इसको होके है अभी विसीनल दाराइट्स का मतलब क्या होता है समझो और एक्जामपल यहां पे कारबन है गाल यह पर क्या है चार्बन है यह कारबन है सिंगल मौंड है अगर यह हैलोजन ग्रूप यहां पर अटाच रहता है तो इससों हम विसीनल डाहलाइड केते हैं विसीनल डाहलाइड का एक्जामपल है वह उसके बाद में इसी को जम विसीनल डाहलाइड केते हैं इसके बाद में ग्लास केमीनल डाहलाइड किसे कहते हैं कर्बन है ऊपर हिए च्यार्वाण गरी टन के यहां पर हैलोजन अटाच है औरitel दो जैन अटाच है कि है इससी को जम जैमिनल कि यहां पर बोर्ड पर कर लिया है बट यहां पर हमें अभी थोड़ा सा डिस्केशन करना है अलकील हालाइट कैसे रिपर्जेंटेट करते हैं आपको पता है अलकील हालाइट्स अलकाईल हालाइट्स कैसे रिपर्जेंटेट करता है वह हमें इस लेक्चेस में देखना है रह Anda नाम औरी और मिंस यसमीं हालाइट्स-वे क्लोराइट के थी ल सिंपल सी बात है नवाट यहां पे दैमीनल बिसीनलडा में के बारे में रिपके एइक़ं सेब्स में को सबसे पहले हम क्या करेंगे अभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोई छले हो यहां डिन सक्राइब कए प्रॉबल्लम में यहां । लेता हूं उपर क्या लगा देता हूं मैं यहां पर यह लगा देता हूं यहां पर यह लगा देता हूं सिंपल से जो बात है किस रियक्शन को हीट करना है किसके साथ में अलकोहॉलिक के साथ में नहीं तो sodium hydroxide के साथ में यह जो होता है पूरी तरह से यह basis होते हैं तो देखो मैं यहां पर इसी कुछ हम बोलते हैं इस reaction में क्या सिख रहे हैं कि विसीनल डाय हाइट से तो यहां पर क्या हो जाएंगा कि इस पर निगेटिव चाहिएंगा सिंपल सी बात पॉजटिव निगेटिव शीव तो देखो क्या करता हैं यहां पर हमें इस reaction में हमें vicinal dihalide से क्या बनाना है की हमें बनाना है की alkyne बनाना है simple से यह दो hydrogen atom यहां से निकाल दो और यह C-L atom यहां से निकाल दो means हमें यहां पर क्या मिल जाएंगा देखो सबसे पहले हमें मिलेंगा यहां पर CH 2 triple bond CH plus 2 2 C-L-2 देखो 2 H-C-L plus 2 2 H और 2 C-L तो मुझे क्या मिला यहां पर 2 H-C-L simple सी बात है simple सी बात है इसका नाम है alkyne बट इसका नाम होता है बटा दो मेंबर्स का नाम होता है ethane क्या है ethane simple सी बात है ना ethane मुझे यहां पर मिल चुका है तो seminal dihalytes vicinal dihalytes देखो इसकी wording लिखना हमें जरूरी है reaction की when vicinal dihalytes okay when vicinal dihalytes are heated with alcoholic ko h koma nao h it is obtained corresponding हमें simple जो बात बनाना थाई ethane वो ethane हमें यहां पर मिल चुका है okay तो यहां पर मुझे यह reaction vicinal dihalytes so dehydrogenation reaction जो है इससे हमने alkyne दोनों भी reaction में हमने alkyne preparation कर दी है but इस reaction के mechanism जब हम पढ़ेंगे पुरी तरह से तब हमें यह समझ में आएगा देखो मिठा यहां पर ethane मिल गा लेकिन इस reaction के mechanism हमें पुरी तरह से discussion करना है देखो मैं slide number third ले लेता हूँ इस reaction के mechanism हमें discussion करना है mechanism अभी mechanism के बारे में हमें discussion करना है किस reaction के इस reaction के जब हम mechanism पढ़ते हैं तब हमें पुरी तरह से समझ में आता है step one देखो step one है कि यहाँ पे step one number में क्या लेना है मुझे कोई भी यही reaction लेना है example के तोर पे यही reaction लेना है यहाँ पे लिख लेता हूँ चलो यह carbon है यह carbon है यहाँ पे ऐसा bond है double bond sorry single bond single bond है यहाँ पे ऐसा bond है लेकिन यह जो है यहाँ पे halogen attachi beta और example यच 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 इसकी reaction में को काई को साथ में करवाना है mechanism के साथ में alcoholic potassium hydroxide यह तो sodium hydroxide के साथ में करवाद हो यह यहाँ पे presence रहते है तो हम मुझे क्या मिलने वाला है समझो और example मैं यहाँ पे यह जो होता है OH माइनस होता है यह na positive होता है OH माइनस होता है तो क्या होता है for example जब यह OH यह OH मैं यहाँ पे लिखू क्या बिल्कुल लिख सकता हूँ इसके पात में two lone pair of electrons है इसके पास में OH के पास में वह OH क्या करता है simple सी बात है यह OH क्या करता है simple जाके में यहां का electron यहां पे shift होता है simple सी बात है न यह जो है न इसके पास में lone pair two electrons होता है और एक bond इस इलेक्ट्रों होता है तो यह OH क्या करता है simple सा जाके खाहां प्रेटा करता है इस carbon पे हमला करता है हमला कर देने के बाद में यह जो है यहां से इसको मजबूरन अपना electron means यहां पे अपना स्थान छोड़ना पड़ता है यहां से electron आया यहां पे attack किया तो यहां से electron shift होया तो यहां पे positive आ गया simple सी बात इस carbon पे तो यहां से electron क्या हुआ यहां पे shift होने के बाद में यह chlorine को खुद को निकलना पड़ा निकलने पड़ने के बाद में किस तरा का compound बन गया है यहां पे देखो compound बन यहां पे compound बन यहां का तो यहां पे अटाक करने की वज़े से यहां का यहां का यह बराबर है और यहां का hcl क्या निकलना बाहर निकलना plus heights hcl plus h20 h20 कैसे निकला निकलना न लेखो और example बेखो और example की तरफ हम धान देंगे यहां पे कितने हे अचिए ड हो और यहां का यह सो और सरी हैंशे है निकलता एक मीटा मीटा अहां देंगे प्लस के सी यहां से ओच निकलेंगा सिंपल सी बात है यहाँ पे यह निकला बाद में किस तरह का इस तरह का इंगा यह यह सील तो निकल गया ना यहां से उपर क्या रहेंगा यच इस तरह का यह मुझे मिल गया स्टेप नंबर एक में यहां पर मिल गया सेप urrectionसीफन का नमसी केंगे सिफनेंगे वही कंपाउंट फिर से लेंगे ऐगे यहां पर क्या नियंगा जब यह वेड्य फिर से OH क्या करेगा यह lone pair of electrons होते दो फिर से attack इस carbon पे मारेगा इस carbon पे attack मारने के बाद में यहां पे positive charge आजाएगा positive charge आजाने के बाद में यहां का electron यहां पे shift हो जाएगा shift होने के बाद में मजबूरन CL को क्या करना पड़ेंगा बार निकलना पड़ेंगा simple सी बात है न देखो तो कैसी बात है उपर क्या लिखाता मैंने k plus OH minus उसके बाद में na plus OH minus इस तरह का मैंने उपर लिखाता इस तरह से electron वापे shift हुआ था तो मुझे क्या मिलने वाला बेटा यहां से फिर से भी क्या निकलने वाला है के शीएल प्लस water सिंपल सी बात है न वाटर निकलेगा वाटर निकलने के बाद में मुझे इस सारा का कंपॉर्ण मिलनेगा CS2 ट्रिपल बॉन सीस्ट्व जो हमें इसको क्या कहता है एथाईन कहتे हैं हम उसके, क्या कहते हैं इथाईन मुझे यहाँ पे इथाईन इस reaction का यह mechanism है, पुरी तरह से यह reaction का मे का fix का discussion मैंने यहाँ पूरी तरह से दिया तो यहाँ पे कहाँ से a हुआ से hidden और काईसा उन्त बना तो यहाँ पे इस mechanism से तुम धारे उने तो देखो तो सबसे पहले हमें polymerization के बारे में पढ़ना है देखो sorry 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 dehydrogenation अभी dehydrogenation में इस क्या dehydrogenation के बारे में हमें discussion करना है dehydrogenation simple सी बात है देखो मैंने यहां पर इसके पहले नहीं बताया और यहां पर मैं लिखके देदेता हूं dehydrogenation का मतलब होता है कि यह जो alkyne है यह alkyne है यह alkyne जो है ओके यह alkyne जो है यह क्या करते हैं हम यह alkyne जो है किसके साथ में prepare करते हैं इटेधन अटेथ को जान this process is unknown as हेलोजीनेशन यह इसका आच्छल मेकानिजम मैंने आप यहाँ पर बता दिया लेकिन यहाँ पर हमें फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ना है लगे तो यह पूरे स्क्रीन लेकि देखो यह जो बॉरτο है इसका तुम यह क्या करो Screenshot लेलो इसके बाद में इसका लेलो इसके बाद में लगे तो इसका लेलो तीनो बॉर्ट भरेके मैंने यहाँ पर आपको लिख से दैदिया है तो हमें क्या डिसक्सिन करना है बेटा फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में हमें डिसक्शन करना है लगता है मुझे पूरे तरह से बोड दिखता है क्या मैं थोड़ा सा कैमेरा यहां से फिला देता हूं देखो तो क्या बात हो रही है फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में हमें पढ़ना है जैसे कि यहां पर टू मिम्बर्स देखो यह अलकाइन के टू मिम्बर्स है टू मिम्बर्स जो होते हैं यह क्या होते है और सॉलिड स्टेट यह क्या रहता है सोलिड स्टेट रहते हैं बाकी के क्या रहते हैं जैसे कि बाकी के रहते हैं ऑर यह उड़्स देर आता है कि इसके बाथुपे ग ये ये इसकनी वाध्म 1 फाइज टू में कार्बन टू मिम्बस यह क्या होते हैं यह होते हैं लिक्विल स्टेट ओके उसके बाद में उसके बाद में हायर मेंश higher member जो होते हैं यह क्या रहता है यह होते हैं solidly okay next हम दो देख रहे हैं कि यह जो होता है दो point में यहाँ पर आपको बता रहा हूँ यह क्या होता है जैसे कि they are insolubal insolubal in water जो होता है insolubal in water बट soluble in organic solvent organic solvent में यह पुरी तरह से dissolve हो जाते हैं कि तो बच्चों इसी लेक्चर में हमने आज केमेस्ट्री का लेक्चर लिया है जिसका नाम है dehydrogenation reaction जो कि यहाँ पे आज preparation method और physical property of alkyne का यहाँ पे खतम होता है आपका काम होता है रोज का रोज लेक्चर रोज करो और रुकते हैं यही थांक्यू कि एथ ओूसा का रुखायम तो ऑज कि रहाँ ऊजायम तो और स्षिक्वीन स्थवीं रिख़ ज़क कर दो के और दे रहाँ ज़क्न को जजैं झाल झाल